नमस्कार दोस्तों, this is Manish and you are watching E-LITT Manish sir की क्लासेस। दोस्तों, The Return of the Native के करेक्टर्स बुक वन, बुक टू की समरीज को जान लेने के बाद let's come to its book third friends. Book third The Fascination के बिल्कुल स्टार्टिंग में ही हमें नॉवल के हीरो यानी कि क्लिम योब्राइट के बारे में बताया जाता है दोस्तों। क्लिम जो अब तक पेरिस में एक डायमंड फर्म के मैनेजर के रूप में कार्य कर रहा था दोस्तों, इगडन हीथ यानी कि अपने नेटिव प्लेस में आने के बाद वो यहीं रहने का निर्णय ले लेता है। वो डिसाइड कर लेता है कि अब वो पेरिस वापस नहीं जाएगा और इगडन हीथ में एक स्कूल खोलकर वहां के लोगों को एजुकेट करने की इच्छा प्रकट करता है। क्लिम अपनी मां मिसेज योब्राइट के पास जाता है और मां के सामने अपनी इस स्कीम को बताता है दोस्तों। लेकिन क्लिम की मम्मी मिसेज योब्राइट क्लिम की इस स्कीम से बिल्कुल भी खुश नहीं होती और वो इसे पूरी तरह रिजेक्ट कर देती हैं। वो क्लिम से कहती हैं कि उसे वापस पेरिस जाकर अपना डायमंड फर्म वाला काम ही कंटिन्यू करना चाहिए। इस इगडन हीथ के लोगों के पीछे वो अपना भविष्य बर्बाद ना करे। पॉसिबली ये क्लिम योब्राइट का अपने नेटिव प्लेस इगडन हीथ के लिए प्रेम था जो उसे हीथ की तरफ इतना अट्रैक्ट कर रहा था और उसे यहाँ रोकने के लिए बाध्य कर रहा था दोस्तों। वहीं दूसरी तरफ मिसेज योब्राइट अपने बेटे क्लिम को इगडन हीथ के नेगेटिव माहौल से बचाने की कोशिश कर रही है। माँ और बेटे दोनों अपनी अपनी जगह पर बिल्कुल ठीक हैं दोस्तों। अभी क्लिम योब्राइट इस विषय पर अपनी माँ से बात कर ही रहा था कि तभी वहां एक बेवकूफ टाइप का भूतों से डरने वाला ग्रामीण व्यक्ति क्रिश्चियन कैंटल पहुंच जाता है और वो आकर ये न्यूज़ देता है कि सुजैन ननसच जो यूस्टेसिया को एक विच यानी कि चुड़ैल समझती है, उसने यूस्टेसिया की आर्म यानी कि भुजा पर एक कील चुभा दी है दोस्तों। तभी वहां हम्फ्रे पहुंचता है और क्रिश्चियन कैंटल की सुसैन ननसच द्वारा यूस्टेसिया वाई को चुड़ैल समझकर कील चुभोने वाली बात को वो भी दोहरा देता है दोस्तों। दो ग्रामीणों की बात सुनकर क्लिम योब्राइट को लगता है उसे यूस्टेसिया से मिलना चाहिए और जाकर यूस्टेसिया का हालचाल लेना चाहिए। तभी हम्फ्रे एक बात और बताता है दोस्तों कि यूस्टेसिया वाई के नाना कैप्टन वाई की बकेट कुएं में गिर गई है और वो आगे कहता है कि हम लोग उस बाल्टी को निकालने कैप्टन वाई के घर यानी कि नॉवल की हीरोइन यूस्टेसिया वाई के नाना के घर जा रहे हैं। ये सुनकर क्लिम योब्राइट हम्फ्रे और बाकी गांव वालों के साथ कैप्टन वाई की बाल्टी निकालने जाने का निर्णय ये सोचकर लेता है कि इस बहाने उसे यूस्टेसिया से भी बात करने का मौका मिल जाएगा। कुएं से बाल्टी निकालने में गांव वालों की हेल्प करने के बाद क्लिम यूस्टेसिया से बात करने का मौका ढूंढ ही लेता है दोस्तों। उसके मंसूबों को और हवा तब मिल जाती है जब उसे पता चलता है कि यूस्टेसिया के नाना कैप्टन वाई घर पर नहीं है। अब क्लिम यूस्टेसिया से आराम से बात कर सकता है। यूस्टेसिया का हालचाल लेने के बाद क्लिम के पास यूस्टेसिया से अपनी स्कीम को डिस्कस करने का भी मौका मिल जाता है। ये वही स्कीम थी दोस्तों जिसको कि क्लिम ने अपनी मदर मिसेज योब्राइट से भी डिस्कस किया था और मम्मी ने तो उस स्कीम को सिरे से ही खारिज कर दिया था। क्लिम अब अपनी बात यूस्टेसिया के सामने रखता है। वो उसे बताता है कि वो अब पेरिस नहीं जाना चाहता, इगडन हीथ में ही रहकर यहाँ के लोगों को पढ़ाना चाहता है। क्लिम के प्लान को सुनकर यूस्टेसिया कहती है, मेरा ना तो हीथ में कोई इंटरेस्ट है और ना ही इस हीथ के लोगों में, लेकिन क्योंकि तुम्हारे इरादे अच्छे हैं इसलिए इस काम को करने में मैं तुम्हारी हेल्प जरूर करूंगी क्लिम। एक यूस्टेसिया जैसी सुंदर स्त्री को अपनी साइड में पाकर क्लिम बहुत खुश हो जाता है दोस्तों, और यहीं से क्लिम और यूस्टेसिया का प्रेम परवान चढ़ने लगता है। क्लिम और यूस्टेसिया की अब अक्सर मुलाकातें होती रहती हैं दोस्तों, और ये बात मिसेज योब्राइट की नॉलेज में भी आ ही जाती हैं। मिसेज योब्राइट अपने बेटे क्लिम की यूस्टेसिया के साथ बढ़ती हुई नज़दीकियों से गुस्सा हो जाती है दोस्तों, क्योंकि वो भी यूस्टेसिया को सुसैन ननसच की तरह एक चुड़ैल ही समझती है। जब मिसेज योब्राइट क्लिम की यूस्टेसिया के साथ होने वाली फ्रिक्वेंट मीटिंग्स का विरोध करती हैं तो क्लिम अपनी मम्मी के विरोध की परवाह किए बिना यूस्टेसिया से मिलना जारी ही रखता है दोस्तों। क्लिम अपनी बिलवेड यूस्टेसिया से जितनी नज़दीकियां बढ़ाता जाता है, अपने आप को अपनी मम्मी से उतना ही दूर करता चला जाता है। और अब तो मिसेज योब्राइट ज़्यादातर समय शांति ही धारण किए रहती हैं और दिन प्रतिदिन माँ बेटे के रिश्ते में यूस्टेसिया के बीच में आ जाने की वजह से खटास बढ़ती ही चली जाती है। और मदर मिसेज योब्राइट तो और भी क्रोधित हो जाती है जब उसे पता लगता है कि मेरे लिए लाए हुए अर्न यानी कि कलश को क्लिम ने यूस्टेसिया को दे दिया है। अब इधर क्लिम यूस्टेसिया के सामने अपना लव प्रपोजल रखता है और उससे मैरिज करने की अपनी इच्छा को भी जाहिर कर ही देता है दोस्तों। यूस्टेसिया क्लिम के द्वारा दिए हुए इस मैरिज प्रपोजल के ऑफर को स्वीकार कर लेती है और तुरंत ही उससे पेरिस की शहरी लाइफ के बारे में बताने को कहती है। इनडायरेक्टली वो ये हिंट देती है दोस्तों कि यूस्टेसिया क्लिम के साथ मैरिज करने के बाद इस इगडन हीथ और यहाँ के बिलो स्टैंडर्ड लोगों से छुटकारा पाकर पेरिस में लाइफ स्पेंड करना चाहती है। क्लिम की मदर मिसेज योब्राइट को जब अपनी भतीजी थॉमसन से ये पता चलता है कि क्लिम जल्द ही यूस्टेसिया से मैरिज करने जा रहा है, तो वो अपने बेटे से इतनी बड़ी गलती करने से मना करती है। लेकिन क्लिम अपनी माँ की कहाँ सुनने वाला था दोस्तों। वो तो मन ही मन ये डिसाइड कर चुका था कि वो मैरिज यूस्टेसिया से ही करेगा और आफ्टर मैरिज वो एल्डरवर्थ नाम की जगह में एक कॉटेज लेगा और अपनी माँ को उनके ब्लूम्स एंड वाले घर पर ही छोड़कर यूस्टेसिया के साथ एल्डरवर्थ में रेंट में ली गई उस कॉटेज में ही जाकर रहेगा। अब टॉमसिन मिसेज योब्राइट से मिलने आती हैं। टॉमसिन से मिलकर मिसेज योब्राइट थोड़ा सा रिलीव्ड फील करती है। वो बेटे क्लिम से तो इतना खफा है कि उसकी मैरिज भी अटेंड करने नहीं जा रही है। टॉमसिन को देखकर मिसेज योब्राइट अपना दुखड़ा रो देती है और उसे अपने पति यानी कि मिस्टर योब्राइट द्वारा छोड़ी गई गिन्नीज के बारे में बताती है। मिसेज योब्राइट अपनी भतीजी टॉमसिन से कहती हैं कि मरने से पहले मैं चाहती हूं कि ये गिन्नीज तेरे और क्लिम के बीच में बांट दूं। फिर टॉमसिन वहां से चली जाती है और जल्द ही क्लिम की मैरिज वाला दिन भी आ पहुंचता है दोस्तों। अब मिसेज योब्राइट के पास वाइल्डिव यानी कि टॉमसिन का हस्बैंड और क्वाइट वुमेन इनका मालिक पहुंच जाता है। वो मिसेज योब्राइट को रिमाइंड कराते हुए कहता है, आप टॉमसिन से कुछ गिन्नीज के बारे में बात कर रही थी, अगर आप चाहो तो वो गिन्नीज मुझे दे दो, मैं उसे आपकी भतीजी टॉमसिन तक पहुंचा दूंगा। मिसेज योब्राइट वाइल्डिप को शुरू से ही पसंद नहीं करती है और उस पर रत्ती भर भी विश्वास नहीं करती, इसीलिए तो वो वाइल्डिप को गिन्नीज नहीं देती है, उसको किसी तरह से टाल कर वहां से वापस भेज देती है।
अब मिसेज योब्राइट गिन्नीज के दो बैग्स तैयार करती है, एक अपने बेटे क्लिम के लिए और दूसरा अपनी भतीजी टॉमसन के लिए। और गलती ये कर देती है दोस्तों कि ये दोनों बैग्स वो उसी अंधविश्वासी और भूतों से डरने वाले क्रिश्चियन कैंटल को दे देती है, जो इन बैग्स की डिलीवरी सही जगह पर नहीं कर पाता है। गिन्नीज के बैग्स के साथ क्लिम और यूस्टेसिया की मैरिज में जा रहे क्रिश्चियन कैंटल के साथ ऐसा क्या हो जाता है दोस्तों कि वो गिन्नीज राइट प्लेसेस पर नहीं पहुंच पाती हैं। अब ये जान लेते हैं। जब क्रिश्चियन कैंटल गिन्नीज से भरे इन दोनों बैग्स को लेकर जा रहा था, तभी उसे रास्ते में इगडन हीथ का एक और निवासी फेयरवे मिल जाता है। फेयरवे उसे क्वाइट वुमेन इन जाने के लिए मना लेता है। क्वाइट वुमेन इन के अंदर क्रिश्चियन कैंटल जुआ खेलता है और जुए में एक गाउन पीस जीत भी लेता है। क्रिश्चियन कैंटल अपनी इस इनिशियल विक्ट्री पर बहुत खुश हो जाता है। उसे लगता है कि आज उसका अच्छा दिन है और वो और भी अधिक जीत सकता है। इसीलिए मिसेज योब्राइट द्वारा दी गई गिन्नीज को वो जुए में लगाना स्टार्ट कर देता है और अब वो वाइल्डिप के साथ खेलता है और वाइल्डिप से सारी गिन्नीज उस जुए में हार जाता है दोस्तों। हारने के बाद क्रिश्चियन कैंटल वाइल्डिप से ये कहकर चला जाता है कि इसमें से आधी गिन्नीज क्लिम की है और आधी तुम्हारी वाइफ टॉमसन की, ये गिन्नीज उन्हें देना अब तुम्हारा काम है। तो इस प्रकार जो गिन्नीज क्लिम और टॉमसन तक पहुंचनी थी वो वाइल्डिप तक पहुंच गई। लेकिन वाइल्डिप जुए में जीती हुई गिन्नीज को कहां किसी को देने वाला था दोस्तों। जब वाइल्डिप सारी गिन्नीज लेकर निकलने वाला था तभी वहीं छिपकर सारी बातें सुन रहा डिगरी वैन सामने आ जाता है। वैन वाइल्डिप को गेम ऑफ डाइस के लिए चैलेंज करता है। इस गेम ऑफ डाइस में वाइल्डिप सारी गिन्नीज हार जाता है और जीत वैन की होती है। वैन ये नहीं सुन पाया था कि इसमें से आधी गिन्नीज क्लिम की भी है, इसीलिए जब टॉमसन वहां से अपने कैरेज में गुजर रही होती है तो वो ये सारी गिन्नीज ही टॉमसन को दे देता है और टॉमसन भी सारी गिन्नीज को अपना समझकर अपने पास रख लेती है दोस्तों। और यहीं पर बुक थर्ड समाप्त भी हो जाती है।